बच्चो आज हम लोग नौ भारती हिंदी पार्ट माला का पार्ट तीन हमारी कक्षा पढ़ेंगे बच्चो पार्ट तीन हमारी कक्षा चित्रवर्णन है बच्चो चित्रवर्णन का अर्थ होता है चित्रों को देखकर जो भाव हमारे मन में आते हैं उन भावों को उसी रूप में लिखना बच्चो जब भी हम कोई चित्र देखते हैं तो कोई न कोई भाव और विचार हमारे मन में आते हैं हम उन भावों या विचारों को उसी रूप में लिखते हैं या फिर बोल करके बताते हैं यही चित्रवर्णन कहलाता है चलिए बच्चों अब देखते हैं पार्टी हमारी कख्षा का चित्रवर्णन चित्रों को ध्यान से देखो और बताओ बच्चों यहाँ पर जो चित्र दिये हुए हैं हम उसे ध्यान से देखेंगे और उसके बाद जो भाव और विचार हमारे मत में आएंगे हम उसे बताएंगे तो चलिए बच्चों पहले चित्र को हम ध्यान पूर्वक देखते हैं सबसे पहले बच्चों हम ये बताएंगे कि ये किसका चित्र है बच्चों आप चित्र को ध्यान से देखो और बताओ किसका चित्र है ये एक कक्षा का चित्र है इस कक्षा में क्या है? बहुत सारे बच्चे हैं देखे बच्चों आपको दिखाई दे रहे हैं कफशा का चित्र और बहुत सारे बच्चे हैं और बच्चे क्या कर रहे हैं? अलग-अलग समुहों में बैठे हुए हैं और सारे बच्चे बैठ करके क्या कर रहे हैं? चित्र बना रहे हैं हना आपको चित्र में दिखाई दे रहे हैं कि सारे बच्चे अलग-अलग समुम में बैठ कर चित्र बना रहे हैं देखो बच्चो चित्र में उनकी क्या है मैं भी है जो उनको निर्देश दे रही है कि चित्रों को कैसे बनाना है चित्र को देखो बच्चो सारे बच्चे चित्र बना कर कितने खुश है उन्हें चित्र बनाने में बहुत मजा रहा है देखो बच्चो सारे बच्चे अलग लग चित्र बना रहे हैं कुछ बच्चे पेर का चित्र बना रहे हैं बच्चो आपको भी चित्र बनाते हुए बहुत खुशी होती है ना, बहुत मज़ा आता है ना, उसी तरह इन बच्चो को भी चित्र बना करके बहुत खुशी हो रही है, इन्हें बहुत मज़ा आ रहा है, बच्चो ये था हमारी कक्षा का चित्रवर्णन, बच्चो जिस तर झाल